Hey everyone, good morning dear students, welcome to Excellence Point Classes. Vedic maths का लेक्चर नंबर सेवन है। आज हम देखेंगे Pythagoras theoram की नई tricks। तो चलिए लेक्चर को शुरू करते हैं। बच्चों, आज हम जानने की कोशिश करेंगे पाइथागोरस को, जो कि एक मैथमेटिशियन थे। आज से 2500 साल पहले इनका बर्थ हुआ और मैथ्स को देखने का इनका वे जो था वो थोड़ा सा अलग था। आज हम इनके थ्योरम के पैटर्न्स को जानने की कोशिश करेंगे। देखते हैं कैसे p square plus b square is equal to h square. जी हाँ, इसी स्पेशल चीज़ को हम Pythagoras theoram बोलते हैं और इसके कितने पैटर्न्स बनते हैं आज हम इसकी स्टडी करेंगे। तो जनरली बच्चों इसके तीन टाइप के पैटर्न्स बनते हैं। एक पैटर्न पाइथागोरस ऑलरेडी देके गया था, जिसको हम बोलते हैं two m m square plus one and m square minus one. ये Pythagoras theoram की साइड्स होती हैं। बच्चों ये शॉर्टेस्ट साइड होती है, जबकि ये जो होगी ये हाइपोटेनस को रिप्रेजेंट करेगा, ये हाइपोटेनस को रिप्रेजेंट करती है और बाकी दो साइड्स जो रहती हैं वो शॉर्टर साइड्स कहलाती हैं। एक सिंपल एग्जांपल की हेल्प से आपको मैं अगर बताऊं तो यहाँ पे अगर हम two m is equal to six लेते हैं तो m की वैल्यू यहाँ पे हो जाती है थ्री। इसके अकॉर्डिंग अगर देखें तो m स्क्वायर प्लस वन कितना होना चाहिए, थ्री स्क्वायर प्लस वन, इसका मतलब nine plus one ten and m square minus one कितना होना चाहिए, थ्री स्क्वायर माइनस वन, मतलब नाइन माइनस वन, कुल मिला के यहाँ पे आंसर एट आना चाहिए। इसका मतलब जो फाइनल आंसर होगा वो हमारे पास सिक्स एट एंड टेन होगा, जो कि एक पाइथागोरियन ट्रिपलेट को रिप्रेजेंट करता है। बच्चों इसके और भी पैटर्न्स होते हैं जो कि 2011 में मैंने अपनी स्टडी में निकाले हैं। आइए जानने की कोशिश करते हैं वो स्टडी क्या थी। बच्चों 2011 में जब मैं स्टडी कर रहा था तो मैंने पाया कि Pythagoras theoram जो है वो तीन पैटर्न्स के अंदर आता है। सबसे पहला होता है गैप ऑफ टू, जो कि पाइथागोरस ऑलरेडी दे के गया था, जिसको हम बोलते हैं two m m square plus one and m square minus one, जो कि एक पाइथागोरियन ट्रिपलेट को रिप्रेजेंट करता है। अभी अभी प्रीवियस एग्जाम्पल में हमने देखा कि भाई हमारे पास जो साइड्स आई हैं वो आई हैं सिक्स एट और टेन, सिक्स एट और टेन। तो आप देखिए टेन और एट के बीच में जो गैप है वो आपको हमेशा टू का ही मिलेगा। इसके अलावा भी अगर आप देखें, जैसे कि हमने देखा two m is equal to ten suppose किया हमने यहाँ पे, तो यहाँ पे अगर टू से काटेंगे तो m is equal to five बचेगा। अब देखिए m स्क्वायर प्लस वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो ये हो जाएगा फाइव स्क्वायर प्लस वन, तो ट्वेंटी फाइव प्लस वन कितना आ गया हमारे पास, ट्वेंटी सिक्स आ गया। सिमिलरली यहाँ पे m स्क्वायर माइनस वन मतलब twenty five minus one and twenty four, तो हाईएस्ट एंड सेकंड स्मॉलेस्ट के बीच में जो गैप हमेशा आपके पास आएगा वो आएगा टू। तो इसको हम बोलते हैं गैप ऑफ टू सीरीज, इसको बोलते हैं गैप ऑफ टू सीरीज। अब गैप ऑफ वन सीरीज और रेशियो सीरीज मैंने निकाली थी, तो मैंने अपनी स्टडी में पाया कि अगर आपको गैप ऑफ वन चाहिए रहता है, अगर आपको गैप ऑफ वन चाहिए तो वो हमेशा ऑड नंबर के लिए रिप्रेजेंट करेगा। अगर आपके पास एक स्मॉलेस्ट साइड है और वो ऑड नंबर है तो आपके पास हमेशा अदर टू साइड्स का जो गैप आएगा वो वन आएगा। देखते हैं एक एग्जाम्पल के थ्रू। जैसे कि हमने यहाँ पे एक एग्जाम्पल लिया सेवन, तो यहाँ पे अगर हम बाकी दो साइड्स की बात करें तो एक आएगी 24 और एक आएगी 25। बच्चों ये एक फॉर्मूले से आता है जिसको बनाने में मैंने लगभग छः महीने लिए थे। यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे पाया कि स्मॉलेस्ट साइड जो कि n लेके इसका स्क्वायर जो है वो बराबर होता है two x plus one. Similarly ये साइड x को रिप्रेजेंट करती है और ये साइड x प्लस वन को रिप्रेजेंट करती है। आइए जानने की कोशिश करते हैं कैसे। तो यहाँ पे अगर इस फॉर्मूले की हेल्प से मैं अगर जाऊं तो सेवन का स्क्वायर 49 होना चाहिए और 49 इज इक्वल टू कितना हो जाएगा two x plus one. Forty nine is equal to two x plus one. One को साइड चेंज करा देते हैं तो 49 माइनस वन कितना हो जाएगा 48 हो जाएगा। 48। अब 48 जो है वो किसके बराबर है, 48 टू एक्स के बराबर है। तो यहाँ पे x की वैल्यू निकल के आती है हमारे पास 24। X की वैल्यू कितनी निकल के आती है हमारे पास 24। सिमिलरली x प्लस वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास 25 हो जाएगी। X प्लस वन की वैल्यू 25 हो गई। अब देखते हैं कि ये सीरीज को वेरीफाई करता भी है कि नहीं। तो 7 का स्क्वायर हमारे पास होता है 49, सिमिलरली 24 का स्क्वायर आपके पास हो जाएगा 576 एंड 25 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 625, 625। तो देखिए 625 इज इक्वल टू 625 आ रहा है। इसका मतलब L H S is equal to R H S को हम यहाँ पे इजीली वेरीफाई कर पा रहे हैं। अब देखिए इन दोनों के बीच में जो गैप आपको मिलेगा वो हमेशा यहाँ पे वन मिलेगा, बट कंडीशन सिर्फ एक है कि यहाँ पे स्मॉलेस्ट जो है वो हमेशा ऑड नंबर होना चाहिए। किसी भी नंबर के साथ आप ले लें आपको यही आंसर मिलेगा। सपोज करते हैं अगर हमारे पास नंबर थ्री होता तो कैसे निकालते हैं, थ्री स्क्वायर इसका मतलब नाइन, ये प्लस वन है, साइड चेंज कर लेंगे माइनस वन, तो हमारे पास बचेगा eight. Two x is equal to eight, similarly x is equal to हमारे पास फोर आ जाएगा। इसका मतलब यहाँ पे हमारे पास x की वैल्यू फोर और ये देखिए फाइव आ गया, तो थ्री फोर और फाइव। अगेन यहाँ पे गैप ऑफ वन सीरीज हो रहा है और यहाँ पे अब रेशियो सीरीज का फंडा हम यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए रेशियो सीरीज क्या होती है समझें।
मैंने निकाला था कि अगर यहाँ पे three ratio four ratio five के फॉर्म में कोई भी साइड्स होंगी तो वो हमेशा एक पाइथागोरियन ट्रिपलेट बनाएंगी। क्या एक बार फिर से रिपीट करता हूँ, three ratio four ratio five के फॉर्म में अगर यहाँ पे कोई सी भी साइड्स रहेंगी तो वो हमेशा एक पाइथागोरियन ट्रिपलेट बनाती हैं। अब देखिए जैसे कि यहाँ पे थ्री फोर और फाइव मैंने यहाँ पे लिया हुआ है, तो थ्री फोर और फाइव ऑलरेडी एक पाइथागोरियन ट्रिपलेट है। आप टू का मल्टीप्लाई करा लें यहाँ पे, तो सिक्स एट और टेन, अभी अभी हमने देखा यहाँ पे सिक्स एट और टेन भी क्या है, पाइथागोरियन ट्रिपलेट है। आप थ्री का मल्टीप्लाई करिए, नाइन ट्वेल्व एंड फिफ्टीन, तो नाइन ट्वेल्व एंड फिफ्टीन भी पाइथागोरियन ट्रिपलेट है। देखते हैं नाइन का स्क्वायर एट्टी वन, ट्वेल्व का स्क्वायर वन फोर्टी फोर, ऐड करा लेंगे आप, आपके पास टू ट्वेंटी फाइव आएगा और इसका स्क्वायर रूट करेंगे तो आपके पास फिफ्टीन ही मिलेगा। तो इसको हम रेशियो सीरीज बोलते हैं। बच्चों नाइन्टी फाइव परसेंट केसेस जो होते हैं वो इन्हीं तीन सीरीज में से किसी एक सीरीज के होते हैं। इसके अलावा पाँच परसेंट जो केसेस रहते हैं वो एबनॉर्मल सीरीज को रिप्रेजेंट करते हैं जिसको प्रेडिक्ट नहीं किया जा सकता। बट पाइथागोरियन सीरीज ऐसी है जिसमें आपके पास कुछ ना कुछ पैटर्न आपको ज़रूर मिलेगा। आज की क्लास आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। Thank you and have a nice day.